ओकी स्टुडेंट्स आपके टीस्ट पेपर की एक वन मॉर थिंग लास्ट थिंग हम सिखेंगे जिसको बोलते हैं असेंडिंग और और उसको ऐसे भी बोल सकते हैं हम स्मॉल नंबर से लेके बीक नंबर तक लिखना है ओक वहाएंस नंबर हैं तो हम क्या करना है देखो यहाँ पे लिखा है असेंडिंग औरॉडर मिंस हमें उसको चड़ते क्रम में लिखना है माना smaller to bigger उसको small number से लेके हमें big number तक लिखना है देखो, यहाँ six boxes आपको दिये गए है उसमें से पहले पहले आपको क्या करना है, चलो find करना है सबसे छोटा number सबसे छोटा number कौन सा है चलो देखो तो yes, number one है वो सबसे छोटा है, फिर उससे हम ऐसे cross करते जाएंगे जिससे कोई mistakes ना हो, दो बार एक number ना जाए चलो, अभी one हो गया three हो गया, अब उसके बाद क्या आएगा yes, number six, फिर देखो six हो गया, अभी तीन number बाकी रहे, चलो six के बाद क्या आएगा yes, number eight and then nine and one one eleven, चलो यह क्या हो गया हमारा ascending order ascending order माना smaller से लेके bigger तक सबसे छोटे number से start करके सबसे big number तक हमें जाना है, अभी इसको मैं ऐसे पूछू के चलो बच्चो अब हमें descending order में लिखना है descending माना bigger to smaller तो हमें क्या करना है पहले big number को पहचाना है, अगर ऐसा पुछा जाए आपको के descending order में उसको लिखो, तो हम क्या करेंगे big number find करेंगे चलो, यहाँ आपको big number कौन सा दिखाए दे रहा है, star में आप देखो सबसे बड़ा number कौन सा है yes, 11, तो पहले-पहले हम क्या लिखेंगे, 11 उसके बाद कौन सा number है 11 के बाद 9 number, उसको हम क्या करेंगे, descending कैसे बोलते है, क्योंकि यहाँ बड़े से लेके, छोटे तक हमें जाना है ओके, फिर 9 के बाद आएगा 8, यहाँ पे देखो उसके बाद आएगा 6, फिर 3, and 1 तो यह क्या हो गया, यह हो गया descending order और यह हो गया ascending order ओके, ascending में क्या करना है छोटे से लेके, बड़े तक जाना है और descending में बड़े से लेके छोटे तक जाना है चलो, सेव यहाँ लिखेंगे हम इफ लावर आपको दिखाए दे रहा है न उसमें numbers दिये गए है फ्लावर में numbers है तो हम क्या करेंगे पहले पहले चलो, हमें क्या करना है ascending order माना, ऊपर चड़ना है तो पहले पहले हमें बड़ा number दुणना है कि छोटा, छोटा क्योंकि हम छोटे से बड़े पे जाएंगे न, ascending में तो सबसे छोटा कौन सा है इसमें से 10 number राइट तो हम क्या लिखेंगे 10 उसके बाद छोटा, छोटे से उससे बड़ा 13 उससे बड़ा क्या है 16 नई, सौरी, 15 आएगा 15 के बाद आएगा 16 16 के बाद आएगा 18 और 18 के बाद क्या आएगा 29 तो यह हमने क्या किया ascending order किया smaller to bigger अब देखो चलो इसको हमें descending में करना है तो पहले-पहले कौन सा number आएगा descending में तो पहले हम बड़ा number दुन देंगे ना तो पहले-पहले आएगा 29 उसके बाद आएगा 18 फिर आएगा 16 then 15 then 13 and 10 यह हो गया हमारा descending ओके ऐसे ascending and descending हमें learn करना है प्रही हमें यह हम प्रएब